Hello cadets, welcome back to my YouTube channel NCC army wing. आज की इस वीडियो में हम Military History के लेसन नंबर वन के बारे में बात करेंगे, बायोग्राफी ऑफ रेनाउंड जनरल्स, जिसमें सबसे पहले हम देखेंगे Field Marshal KM Cariappa के बारे में। इनकी पूरी military life as well as personal life मैंने नौ पॉइंट्स में कवर की है और इन नौ पॉइंट्स में आपको जितना भी आपका पेपर में लिखने के लिए रिक्वायर्ड मटेरियल होता है वो मिल जाएगा। So let's start the video. सबसे पहले देखते हैं इनकी अर्ली लाइफ के बारे में। Field Marshal KM Cariappa का पूरा नाम था फील्ड मार्शल कोडेंद्रा मडप्पा करियप्पा। ओबीई क्या है वो हम आगे सब्सिक्वेंट स्लाइड्स में देखेंगे। ट्वेंटी एट्थ ऑफ जनवरी 1899 में इनका कोर्ग प्रोविंस में जन्म हुआ, जो अभी कर्नाटका में है। इनके पिताजी रेवेन्यू डिपार्टमेंट में काम करते थे और इनकी schooling central high school Madikeri में 1917 में कंप्लीट हुई। उसके बाद ये फर्दर स्टडीज़ के लिए प्रेसिडेंसी कॉलेज चेन्नई चले गए। जब वो प्रेसिडेंसी कॉलेज चेन्नई में पढ़ रहे थे तभी उनको पता लगा कि ब्रिटिश आर्मी में ऑफिसर्स के लिए रिक्रूटमेंट चल रही है। सब्सिक्वेंटली उन्होंने उसमें अपीयर किया और उन्होंने सारे टेस्ट क्लियर कर लिए और फाइनली उनका दिल्ली कैडेट कॉलेज इंदौर में दाखिला हुआ, जहां पे ब्रिटिश आर्मी के ऑफिसर्स को ट्रेनिंग दी जाती थी। उसके बाद फर्स्ट ऑफ जनवरी 1919 को उनको टेम्परेरी कमीशन मिला। वो कमीशन नाइन्थ ऑफ सितंबर 1922 को परमानेंट कमीशन हो गया। जब वो कमीशन हुए थे तो उस समय वो सेकंड बटालियन ऑफ 88th Carnatic infantry में कमीशन हुए थे, लेकिन जून 1923 में इनके रिकॉर्ड्स को वन बाई सेवन राजपूत में ट्रांसफर कर दिया गया था, जो बाद में इनकी पेरेंट या परमानेंट रेजिमेंट बनी। इनको आर्मी में कीपर बुलाते थे क्योंकि इनके साथ काम करने वाले जितने भी ब्रिटिश ऑफिसर्स थे उनकी वाइफ से इनका साउथ इंडियन नाम लेना थोड़ा सा टफ होता था, कॉम्प्लिकेटेड था, तो सब इनको प्यार से कीपर बोलते थे। और ये इंडियन आर्मी के पहले ऐसे ऑफिसर थे जिन्होंने क्वेटा स्टाफ कॉलेज भी अटेंड किया था। इन्होंने ईरान, इराक, सीरिया, बर्मा जैसे कई सारे होस्टाइल रीजन्स में भी सर्विस दी है। फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल 1942 को ये लेफ्टिनेंट कर्नल बने। उसके बाद इनको एक बटालियन कमांड करने का भी मौका मिला। ये इंडियन आर्मी के सबसे पहले अफसर थे जिन्होंने किसी बटालियन को कमांड किया था। जब अरखन का युद्ध हुआ तो ये as a assistant quarter master general in twenty six Indian division में पोस्टेड थे और इस डिवीजन का बड़ा ही एक अहम रोल था अरखन के युद्ध को जीतने में। तो इनकी बहादुरी और इनकी सर्विस के लिए इन्हें order of British merit OBE से नवाजा गया था इन जून 1945।
फ़र्स्ट ऑफ़ मई 1945 को साहब ब्रिगेडियर बने और उसके बाद इन्होंने बानो फ्रंटियर ब्रिगेड जो वजीरिस्तान में पोस्टेड थी, जो आज के समय में पाकिस्तान में है, उसको कमांड किया। और ये एकमात्र ऐसे इंडियन ऑफिसर थे जिनको ब्रिगेडियर का रैंक फुली मैनर में मिला था। फैक्ट की बात यह है, कर्नल आयूब खान जो बाद में फील्ड मार्शल बने और पाकिस्तान के प्रेसिडेंट भी रहे, जनरल भी थे, वो उस समय इनके अंडर काम करते थे और उस समय वो कर्नल थे, जब करियप्पा साहब बानू फ्रंटियर ब्रिगेड को वजीरिस्तान में कमांड कर रहे थे। थर्टी ऑफ़ जुलाई 1947 को साहब मेजर जनरल बने। अगेन ये एकमात्र ऐसे या पहले ऐसे इंडियन ऑफिसर थे जिनको मेजर जनरल का रैंक मिला था। इन्हीं के साथ साथ महाराजा श्री राजेंद्र सिंह जी जडेजा ब्रिगेडियर बने थे, जो दूसरे कमांडर इन चीफ थे और पहले इंडियन आर्मी के चीफ ऑफ़ आर्मी स्टाफ थे सी ओ ए एस थे। नवंबर 1947 में साहब लेफ्टिनेंट जनरल बने और सब्सिक्वेंटली इन्होंने ईस्टर्न कमांड को कमांड किया। लेकिन जब जनवरी 1948 में कश्मीर की सिचुएशन थोड़ी सी डगमगाने लगी तो इनको Delhi and east Punjab command का कमांडर बना दिया गया। अपनी कमांड एज्यूम करते ही इन्होंने सबसे पहला काम किया, उस कमांड का नाम दिल्ली एंड ईस्ट पंजाब से बदल के वेस्टर्न कमांड रख दिया गया और उस कमांड के हेडक्वार्टर को जम्मू पोस्ट कर दिया गया या जम्मू शिफ्ट कर दिया गया, सॉरी। इन्होंने तीन सब्सिक्वेंट अटैक वहाँ पे लॉन्च किए जो बहुत मेजर थे, बहुत महत्वपूर्ण थे। ऑपरेशन कीपर, ऑपरेशन इजी और ऑपरेशन बाइसन, जिसमें इन्होंने नौशेरा, जहांगीर, पुंज, जोजिला, द्रास और कारगिल जैसे एरियाज को कैप्चर किया था। Lieutenant general sir Roy Bucher, जब हमारा देश उन्नीस में आज़ाद हो गया था, लेकिन जब तक हमारा संविधान तैयार नहीं हुआ था तब तक हमारे जो आर्मी के ऑफिसर्स थे वो ब्रिटिशर्स ही थे। तो उस समय लेफ्टिनेंट जनरल रॉय बुचर हमारे कमांडर इन चीफ हुआ करते थे, जिनका टर्म जनवरी 1949 में खत्म होना था। तो डिसाइड ये किया गया था कि इनको कोई इंडियन ऑफिसर रिप्लेस करेगा। उस समय तीन ऑप्शन थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास, लेफ्टिनेंट जनरल करियप्पा साहब, श्री नागेश साहब और नाथू सिंह साहब। तीनों ही एलिजिबल ऑफिसर थे, लेकिन लेफ्टिनेंट जनरल श्री नागेश और नाथू सिंह सर्विस के और एज के चलते एलिजिबल नहीं थे। और एक फैक्ट अगर मैं आपको बताऊँ तो इंटरिम गवर्नमेंट के जो डिफेंस मिनिस्टर थे बलदेव सिंह, वो करियप्पा साहब के फेवर में नहीं थे। तो उन्होंने क्या किया, लेफ्टिनेंट जनरल श्री नागेश को और नाथू सिंह साहब को बुलाया और उनसे डिस्कस किया। इवन इन दोनों ऑफिसर्स ने भी करियप्पा साहब का ही नाम रिकमेंड किया कि साहब मतलब he should be the next commander in chief. और सब्सिक्वेंटली करियप्पा साहब फिफ्टींथ ऑफ जनवरी 1949 को पहले नेटिव कमांडर इन चीफ बने और फिफ्टींथ ऑफ जनवरी हम हर साल एज ए आर्मी डे भी मनाते हैं, वो इसी उपलक्ष्य में मनाते हैं क्योंकि फिफ्टींथ ऑफ जनवरी 1949 में करियप्पा साहब पहले इंडियन कमांडर इन चीफ बने थे। इन्होंने कई सारे मेजर्स लिए, जैसे कि मतलब हमारे पहले प्रधानमंत्री पंडित नेहरू ने प्रपोजल रखा था कि जो हमारे इंडियन नेशनल आर्मी के जवान हैं उनको भी वापस से इंडियन आर्मी में भर्ती कर लिया जाए या एब्जॉर्ब कर लिया जाए। लेकिन उसमें दिक्कत क्या थी, वो आर्मी को एक पॉलिटिकल कलर दे देता या पॉलिटिकल टर्मोइल में डाल देता, तो इसलिए करियप्पा साहब ने मना कर दिया था कि साहब हम इनको इंडक्ट नहीं करेंगे। अगर आप मतलब एक्स वाई जी तरीके के बेनिफिट्स देना चाहते हो then we are having no issue, लेकिन हम इनको रेगुलर आर्मी में या इंडियन आर्मी में इंडक्ट नहीं कर सकते। सेकंड प्रपोजल था, जैसे कि आपको पता होगा संविधान जब हमारा तैयार हुआ था तो उसमें जो कुछ पिछड़े वर्ग थे, सपोज शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, उनके लिए रिजर्वेशन का प्रावधान था। तो हर एक मिनिस्ट्री में, हर एक डिपार्टमेंट में रिजर्वेशन दिया जा रहा था। तो सेम प्रपोजल आर्मी तो सेम प्रपोजल आर्मी के लिए भी रखा गया। तो करियप्पा साहब ने उसको मना कर दिया था कि आर्मी में कोई भी कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन नहीं होगा। And beauty of that is that and beauty of that thing is कि आज भी इंडियन आर्मी में, इंडियन नेवी में, इंडियन एयरफोर्स में किसी भी तरीके का कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन नहीं है। चार साल सर्विस देने के बाद as a commander in chief Cariappa साहब फोर्टीन ऑफ जनवरी 1953 को रिटायर हो गए और जनरल राजेंद्र सिंह जी जडेजा ने उनको next commander in chief succeed किया। पोस्ट रिटायरमेंट वो इंडियन हाई कमिश्नर रहे to the Australia and New Zealand until 1956। वो इंडियन एक्स सर्विसमैन लीग के फाउंडर भी रहे हैं। उसके बाद उनको लीजन ऑफ मेरिट से भी नवाजा गया है by American president Harry S Truman. He was conferred with the rank of field marshal on eighth of April 1986। अब ये चीज समझने की बात है, साहब रिटायर तो 1953 में हो गए थे, लेकिन उनको फील्ड मार्शल का रैंक एट्थ ऑफ अप्रैल 1986 में मिला है। तो इससे हमें पता लगता है जो फील्ड मार्शल रैंक है वो एक ऑनरी रैंक है। Next is fifteenth of May 1993 में बेंगलोर कमांड हॉस्पिटल में साहब का देहांत हो गया था। So I hope this was the story of general Cariappa. इसने आपको इंस्पायर किया होगा और जितने भी ये नो पॉइंट्स नो स्लाइड्स में हमने कवर किए हैं, आई होप इसमें से आपका पेपर में लिखने का पूरा पूरा मटेरियल है। इसमें से जो भी आपको पॉइंट्स अच्छे लगे वो निकाल के आप अपने एग्जाम में लिख सकते हो। So that's all from my side in this video. अगर स्टिल आपकी कोई क्वेरी है, आपका कोई पॉइंट है, then let me know in comment box. Thank you. जय हिंद।